जब महिलाएं बेबस नहीं थी, जानिए मुगलकाल के तलाक और निकाह के वो नियम जो चौंकाते हैं। पिछले कुछ सालों में तीन तलाक का मुद्दा चर्चा में रहा। मुगलों के दौर में भी यह चर्चा की वजह बना था। मुगल बादशाह jahangir के काल में तलाक के मुद्दे पर बड़ा फैसला लिया गया था। इसका जिक्र मुगलकाल के ऐतिहासिक दस्तावेज मजलिस जहांगीरी में किया गया है। 20 जून 1611 को jahangir ने तलाक को लेकर घोषणा की थी कि अगर कोई मुस्लिम शख्स बीवी से बिना किसी बड़ी वजह के तलाक लेता है तो उसे अवैध करार दिया जाएगा। उनकी उस घोषणा पर शाही काजी ने भी मुहर लगाई थी। डॉट मुगलों के उस दौर में महिलाओं के पास खुले तलाक का विकल्प था। इसे उस दौर के कुछ मामलों से समझा जा सकता है। 1628 में एक मुस्लिम शख्स ने शादी को खत्म करने के लिए पत्नी से 70 महमूदी सिक्के लेकर रजामंदी की बात कही। वहीं एक दूसरे मामले में फत बानो अपने पति चिश्त मोहम्मद को काजी के सामने लेकर आई और कहा, अगर मेरा पति दोबारा शराब या ताड़ी पीता है तो उससे पति का अधिकार छीना जाए। और ऐसा ही होता भी था। उस दौर के मामले बताते हैं कि महिलाएं किस कदर तलाक को लेकर जागरूक थी और अपनी बात काजी के सामने रखने में कतराती नहीं थी। उस दौर में शाही परिवार के अपने ही नियम थे और उन्हें कई अधिकार प्राप्त थे। इसका एक उदाहरण शाहजहां के प्रधानमंत्री रहे आसिफ खान से समझा जा सकता है। आसिफ खान की एक बेटी थी, नाम था मिस्री बेगम। उसकी शादी मुगल सल्तनत के एक अधिकारी मिर्जा जरुल्लाह से हुई थी। एक बार मुगल बादशाह मिर्जा जरुल्लाह से नाराज हो गए। बादशाह ने अपना गुस्सा दोनों की शादीशुदा जिंदगी पर उतार दिया। उन्होंने मिर्जा जरुल्लाह और मिस्री बेगम के बीच तलाक कराने का आदेश दे दिया। बादशाह का आदेश होने पर उसे तेजी से अमल में लाया गया।